नमस्कार दोस्तों, rajma बनाना तो बहुत झंझट दिखता होगा आप लोग को, लेकिन इतना इजी तरीका बताऊंगी कि बिना झंझट के rajma बनेगा, बिना फुलाए बिना भिगोए आप क्षण भर में अचानक से बना सकते हैं दोस्तों। इसमें rajma फुलाने का कोई झंझट नहीं दिखेगा। अचानक मन करेगा कि कोई सब्जी नहीं rajma बनाएं, तो आप लोग इस तरह से बिना फुलाए rajma की सब्जी झटपट से बनाएंगे। कम मसाले के साथ बनेगा, खड़े मसाले से बनेगा दोस्तों, कोई ग्रेवी मसाला से नहीं बनने वाला है रेसिपी। एकदम खड़े मसाला से मैं बनाऊंगी, इजी तरीका रहेगा। तो एक एक पॉइंट को आप लोग फॉलो कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। वीडियो पसंद आने पर एक लाइक एक कमेंट कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए मैं चलती हूँ अब इस rajma के टेस्टी सब्जी, डिलीशियस सब्जी बनाने। तो आप लोग इस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और एक एक पॉइंट को फॉलो कीजिएगा दोस्तों। देखिए एक कटोरी rajma है, कोई भी कटोरी के आप माप बनाइए या कप का, आपके घर में जितना परिवार हो उस हिसाब से आप rajma ले सकते हैं। लेकिन मैं एक कटोरी rajma ली हूँ, इसको दो पानी से धुल लेना है, थोड़ा साफ कर लेना है। दो पानी से धुल के लाई हूँ दोस्तों, देखिए हो गया है तैयार, फ्रेश हो गया। अब इसको कुकर में डाल देना है। जिस कटोरी से rajma था उसी कटोरी से एक कटोरी rajma तीन कटोरी पानी डालना होगा। अगर दो कटोरी rajma रहेगा तो छः कटोरी पानी डालिएगा। अब इसमें एक चम्मच नमक डालना है और थोड़ा सा चीनी। चीनी इस rajma को बहुत जल्दी घुला मिला देगा। अब थोड़ा सा दो तीन बूंद सरसों ऑयल। अब इन सब के साथ ढक्कन को कवर कर देना है दोस्तों। अब इसको लगाना है छः सात सीटी आराम से लगेगा, तब rajma बहुत बढ़िया पक जाएगा। तब तक के लिए एक टमाटर, तीन प्याज, हरा धनिया, अदरक, हरा मिर्चा, लहसुन कली थोड़ा सा, तेज पत्ता, दालचीनी टुकड़ा, बड़ा इलायची। अब इन सब मसाले के साथ बनेगा बहुत ज़्यादा डिलीशियस rajma का सब्जी। तो देखिए दोस्तों, rajma बॉयल हो गया है, बिना फुलाए rajma बॉयल हुआ है और देखिए कितना बढ़िया पक गया है। तो अगर आप लोग इस तरह से rajma झटपट बनाएंगे तो बिना फुलाए बनेगा। और जो जो सामान के साथ मैं इसको सीटी लगाई हूँ उस बात को ध्यान दीजिएगा कि थोड़ा सा चीनी, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा सरसों ऑयल, इन सब के साथ साबुत rajma बिना फुलाए बढ़िया से कुकर में पक गया है। अब इस rajma को अलग कर लीजिए, पानी को अलग। कुकर गरम होने पर इसमें डालना है बड़े चम्मच से एक चम्मच सरसों ऑयल। आपको जो तेल पसंद हो उस तेल में बन सकता है। फिर दालचीनी टुकड़ा, तेज पत्ता, बड़ा इलायची, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा मेथी दाना, अब इन सबको पकने पर साबुत लाल मिर्चा तीन, फिर इसमें हरा मिर्चा अदरक टुकड़ा, लहसुन कली। अब प्याज डाल करके इसे बढ़िया से मीडियम फ्लेम पे पकाना है। प्याज को डालने के बाद इसे चलाइएगा, थोड़ा रुक रुक करके चला करके बढ़िया से इसे प्याज को फ्राई कर लेना है। प्याज बढ़िया फ्राई हो जाएगा दोस्तों, उसके बाद सारे मसाले पड़ेंगे। वीडियो पे बने रहिए। थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्चा पाउडर मतलब एक चम्मच, छोटा चम्मच से ले लेना है। अब इसको चला लेने के बाद में haldi powder एक चम्मच, गोलकी जीरा पाउडर हाफ चम्मच, chana masala एक चम्मच, kitchen King masala एक चम्मच, नमक एक चम्मच। एक चम्मच नमक rajma बॉयल करते टाइम भी पड़ा है तो rajma में भी नमक होगा, इसलिए मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। नमक आप अपना स्वाद के हिसाब से लेंगे दोस्तों। अब थोड़ा सा पानी डाल के इन सब मसाले को बढ़िया से फ्राई कर लेना है। थोड़ा सा पानी डालने पर मसाला बढ़िया फ्राई होता है। फिर देखिए साइड में तेल बढ़िया छोड़ने लगेगा तो समझ जाइए मसाला बढ़िया पक गया है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, जिससे हमारा हर एक वीडियो आप तक पहुंचेगा और आप लोग हमारा हर एक रेसिपी सीख पाएंगे। तो अब इसमें मसाला भुना जाने के बाद में rajma को डाल करके आठ से दस बार चला लीजिए। हल्का rajma भी फ्राई हो जाएगा मसाले के साथ। तब इसमें rajma वाला पानी जो मैं रखी थी बॉयल करते टाइम करने के बाद निकला था पानी, उन पानी को इसमें डाल करके सेट कर देना है। अगर उस पानी से थोड़ा ज़्यादा ग्रेवी रखना होगा तो और अलग से भी पानी आप अपना अंदाज से डाल सकते हैं। अब इसको तीन चार सीटी लग गया है दोस्तों। तीन चार सीटी लगने पर इसमें डालेंगे हम garam masala. Garam masala ले रहे हैं हाफ चम्मच। आपको ज़्यादा rajma होगा तो एक चम्मच भी डाल सकते हैं। अब इसको बढ़िया से चला करके एक मिनट तक चूल्हा पर रखना है। फिर इसमें डालना है धनिया पत्ता। अब धनिया पत्ता डाल करके चूल्हा बंद कर देना है और इसे उतार लीजिए। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों, देखिएगा कितना डिलीशियस सब्जी बना है, कितना ज़्यादा टेस्टी लाजवाब लग रहा है। तो देखिए कम मसाले के साथ बन गया है बहुत ज़्यादा ग्रेवी मसाले वाला rajma. ज़्यादा मसाला खाना अच्छा नहीं होता है दोस्तों, हेल्दी नहीं होता है, इसलिए कम मसाले वाला rajma बनाना सिखाई हूँ। तो इस तरह से आप लोग rajma बना सकते हैं बिना फुलाए, बिना ज़्यादा मसाले का, एकदम खड़े मसाले के साथ झटपट से बन गया है rajma.
तो अचानक से rajma बनाने का मन किया तो इस आइडिया से आप लोग ज़रूर बनाइएगा और हमारा आइडिया को एक एक फॉलो कीजिएगा। हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। अगर यूट्यूब चैनल पे देखते होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और फेसबुक पेज पे देखते होंगे तो फॉलो कीजिएगा, इंस्टाग्राम पे देखते होंगे तो फॉलो कीजिएगा दोस्तों। फिर मिलेंगे अगले दिन अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।